नमो नारायण। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ कि सब जीवन का आनंद ले रहे होंगे। तो आज अभी जंगल में चलते चलते ख्याल आया कि यहाँ आने से पहले हमने कोई मोस्टली जैसे कि प्लान नहीं होता हमारा कोई कि कहाँ जाना है। घर से निकले थे पास में ही नदी पे जाने के लिए और आ गए इधर जंगल में ब्लूबेरीज के लिए। हालाँकि ब्लूबेरीज अभी मिलेंगी नहीं, मौसम जा चुका है ब्लूबेरीज का क्योंकि ठंड आने वाली है। तो प्लान के ऊपर मेरे, मैं आपसे कुछ बात करना चाहूँगा कि जीवन में क्या प्लान बनाने ज़रूरी हैं या सिर्फ let it be like जो है उसी का आनंद लिया जाए, जो घट रहा है उसका आनंद लिया जाए, बिना इसकी परवाह किए कि आगे क्या होगा। कुछ चीज़ें बड़ी स्वाभाविक होती हैं, आपको उसमें कुछ प्लान करने की ज़रूरत होती नहीं है। जैसे कि उदाहरण के तौर पे मान लो एक आ, जैसे अपना एक भीड़ी सी जगह में कोई भीड़ी तंग सी गली है या भीड़े से घर में कोई ऐसी जगह है जहाँ आप जहाँ से एक आदमी ही निकल सकता है एक बार में। तो एक आदमी जैसे कुर्सी पे कोई बैठा है और दूसरे आदमी को उसको पास करना है, तो ये बड़ी स्वाभाविक सा है कि जो दूसरे जो पहला आदमी बैठा है वो अपना या तो अपने पैर को नीचे कर ले या उठ के दूसरे को रास्ता दे दे। इसमें दूसरे आदमी को उसको बोलने की ज़रूरत नहीं है कि प्लीज़ मुझे जाने दो। ये स्वाभाविक क्रिया है, इसमें आपको कोई किसी को कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, कुछ प्लान करने की ज़रूरत नहीं है कि मैं वहाँ जाऊँगा, ऐसे निकलूँगा, ऊपर होना पड़ेगा, बोलना पड़ेगा। तो जीवन में स्वाभाविक चीज़ें बड़ी ही मतलब आप इनकी तरफ जागरूक हो जाएंगे तो आनंद ही आनंद की अनुभूति होगी आपको। ओके, इसी को लेके मेरे को एक छोटी सी एक कहानी भी याद आ गई। हालांकि अक्सर ऐसा होता है कि मेरे को कुछ ना कुछ सोचते हुए कोई ना कोई कहानी बात याद आ जाती है। तो कहानी ऐसे शुरू होती है, मैं शॉर्ट में करके सुनाऊंगा, वैसे काफ़ी लंबी कहानी है। एक बार कोई एक आदमी होता है, तलवार योद्धा होता है, वो तलवार चलाने वाला, तलवारबाज, बड़ा ही प्रसिद्ध, कि ऐसा कि तलवार निकाले और काट, सब कुछ काट दे, ऐसा आदमी, विजेता। तो वो अपना घर में अपने सो रहा होता है, तो रात को कुछ आवाज़ आती है, देखता है कि कुछ चूहा आ गया है। तो वो अपना देखता है और चूहे को मारने की कोशिश करता है, एक डंडा उठा के चूहे की तरफ फेंक देता है। तो चूहा इधर उधर हो जाता है और डंड वो मिस हो जाता है और डंडा टूट जाता है। तो फिर वो अपना सोचता है, उसके मन में संशय पैदा हो जाता है कि यार मैं तो इतना बड़ा तलवारबाज, इतना योद्धा हूँ और मेरे से चूहा भी नहीं, चूहे को भी नहीं पकड़ सकता या उसको मार नहीं सकता। तो फिर वो अपनी तलवार उठा लेता है एक चूहे को मारने के लिए। देखिए मतलब आदमी क्या बन जाता है किस चीज़ के लिए।
हालाँकि उसे मारने की कोई ज़रूरत नहीं थी चूहे को, लेकिन फिर भी कई बार ऐसा हो जाता है आदमी, ऐसे हो जाता है सिचुएशंस आ जाती हैं, आदमी को लगता है कि ऐसा करने से ही मुझे अच्छा लगेगा या जो भी है। तो वो तलवार उठाता है तो तलवार जैसे ही उस चूहे की तरफ़ मारने के लिए मारता है, वो चूहा फिर से दूर हो जाता है और तलवार जैसे ही दीवार पे जाके लगती है ज़मीन पे, और तो वो तलवार टूट जाती है, तलवार के दो टुकड़े हो जाते हैं। तो वो उसको बड़ा ही गुस्सा आता है। तो वो अगले दिन उठता है और सुबह अपना गाँव में, अपने आसपास लोगों में अपना एक वो कहलवा देता है कि एक चूहे को पकड़ना है और मुझे एक बिल्ली चाहिए। मैं ये बड़ा चूहा बड़ा ऐसा है कि मेरी तलवार भी टूट गई, इतना खूंखार चूहा है। तो सारे आसपास गलियों में इधर उधर सारे हर एक जगह खबर फैल जाती है कि एक ऐसा चूहा चाहिए। तो चूहा के लिए एक नॉर्मल कोई अपनी उसके आस पड़ोस से ही अपनी बिल्ली उसके घर छोड़ के चला जाता है तो वो बिल्ली चूहे को पकड़ने की कोशिश करती है, लेकिन वो चूहे को नहीं पकड़ पाती। तो वो भी अपना फिर से निराशा हाथ लगती है। तो ऐसे दो तीन किस्से ऐसे ही होते हैं कि कोई पकड़ नहीं पाता उस बिल्ली को। तो ये खबर पहुँचते पहुँचते राजा के पास चली जाती है कि कोई ऐसी, ऐसा चूहा है, उसे कोई बिल्ली भी नहीं पकड़ पा रही। तो जैसे राजा की बिल्ली को पता लगता है ये बात कि ऐसे ऐसे कोई चूहा है तो बिल्ली मतलब अपना अपने आप को एक डरी डरी सी महसूस करती है कि यार ऐसा कौन सा चूहा आ गया और हो सकता है कि मुझे भेजे तो मैं कैसे पकड़ूँगी, उसको डर लगने लग जाता है। तो ऐसा ही होता है कि राजा की बिल्ली को भेजा जाता है कि राजा की बिल्ली है, बड़ी होशियार है, बड़ी चालाक है, तो ये ज़रूर पकड़ लेगी चूहे को, लेकिन उसके हाथ भी नाकामी हाथ लगती है। तो फिर उसी तीन चार दिन निराश होने के बाद चूहा किसी पकड़ में नहीं आता, तो एक गली में से एक संत, कोई फ़कीर ऐसे ही गुजर रहा होता है, उसके पास एक बिल्ली होती है। तो वो फ़कीर से पूछते हैं कि आप अपनी बिल्ली, क्या आपकी बिल्ली ये मेरे इसको पकड़ लेगी चूहे को? तो फ़कीर बोलते हैं ये कौन सी बड़ी बात है, ये तो बड़ी नॉर्मल सी बात है, बड़ी बहुत नॉर्मल बात है, जैसे लोहार का काम लोहा होता है, लकड़ी वाले का लकड़ी, तो ये बड़ी नॉर्मल सी बात है। तो वो फ़कीर की बिल्ली जाती है और वो फटाक से अपने चूहे को पकड़ लेती है। सारी कुछ चीज़ें स्वाभाविक होती हैं, हम उन्हें प्लान करने की या अपना ऐसी चीज़ों के लिए अपना वर्तमान खराब ना करें कि आप प्लान कर रहे हैं दो साल के बाद का, एक साल के बाद का, दस दिन के बाद का। ऐसी चीज़ें हैं कि आ, हालाँकि मैं ये मानता हूँ कि सब कुछ जो है वो हमारे वश में नहीं है, सब कुछ घटना है, जो घटना है वो घटेगा। जब हमारे हाथ में ही बहुत सारी चीज़ें नहीं है, कंट्रोल नहीं कर सकते, तो आनंद लीजिए वर्तमान का। तो बड़ा छोटा सा ये संदेश था मेरा, मैं आशा करता हूँ आपको अच्छा लगेगा। अच्छा लगे तो मेरे चैनल को like, share and subscribe. Till next time, Namo Narayan, धन्यवाद।